हेलो बच्चों, I am Amina और अभी हम सभी मिलकर के ध्यान लगाएँगे। ध्यान लगाने के लिए हम सभी अपनी आँखों को बंद करेंगे और सोचेंगे कि हम अभी घने जंगल में हैं। तो बच्चों, अभी आप घने जंगल में हैं तो आपको वहाँ क्या दिख रहा है और क्या सुनाई दे रहा है? क्या आपको वहाँ उस घने जंगल की आवाज़ भयभीत नहीं कर रही है? तो हम लोग जो अभी ये पोयम शुरू करने जा रहे हैं, ये पोयम में पोएट भी अकेला अपने घोड़े के साथ एक जंगल में और वहाँ पर चारों तरफ बर्फ ही बर्फ है और शाम हो चुकी है, बिल्कुल अंधेरा है। वहाँ रुक करके उसकी इच्छा होती है कि मैं शायद मैं रुक जाऊँ या फिर आगे जाऊँ। तो चलिए हम लोग इस पोयम में पढ़ते हैं कि पोएट ने आगे क्या किया। Unit four B stopping by the woods on a snowy evening, जो लिखा गया है ROBERT FROST के द्वारा। इस पोयम को हम लोग स्टैंजा वाइज पढ़ेंगे। Whose woods these are, I think I know. His house is in the village though. He will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. यहाँ पोएट कह रहे हैं whose woods these are, I think I know. ये जंगल किसके हैं शायद मैं जानता हूँ। His house is in the village though. उसका घर दूर गाँव में है तो वो मुझे देख नहीं पाएगा। He will not see me stopping here. वो मुझे देख नहीं पाएगा कि मैं यहाँ रुका हुआ हूँ। To watch his woods fill up with snow. उसका यह पूरा जंगल पूरी तरह से बर्फ से ढका हुआ है, यानी बच्चों वो ठंड का मौसम था और पोएट कहीं जा रहा था अकेले अपने घोड़े पर बैठ करके और वहाँ बिल्कुल अंधेरा था। सेकेंड स्टेंजा में देखते हैं, my little horse must think it queer to stop without a farmhouse near. Between the woods and frozen lake, the darkest evening of the year. अब पोएट कह रहे हैं सेकेंड स्टैंजा में, my little horse, उनके साथ जो उनका छोटा सा घोड़ा था, मस्ट थिंक इन क्वीर, वो बहुत ही अजीब उस समय सोच रहा होगा।
अब फिर to stop without a farm house near उसके घोड़े को बहुत ही अजीब फील हो रहा था कि हम लोग यहाँ पर रुके हैं, लेकिन यहाँ आसपास ठहरने के लिए कोई भी फार्म हाउस नहीं है। Between the woods and frozen lake हम लोग यहाँ जहाँ रुके हैं, जंगल के बीच में वुड्स यानी जंगल, छोटा सा जंगल उसे वुड्स कहते हैं एंड फ्रोजन लेक और वहाँ लेक लेक यानी झील झील जो फ्रोजन है फ्रोजन यानी उसका पानी जमा हुआ है। The darkest evening of the year और वो इस साल का सबसे अंधेरा वाला शाम था। वो शाम बहुत ज़्यादा अंधकार था। He gives his harness bells a shake to ask if there is some mistake. The only other sound the sweep of east wind and downy flake. अब थर्ड स्टैंजा में पोएट कह रहे हैं he gives his harness bells a shake तो पोएट का घोड़ा जो बहुत ही क्वेर उसको अजीब लग रहा था कि हम लोग ये कहाँ रुके हैं, यहाँ तो हमारे ठहरने के लिए कोई फार्म हाउस भी नहीं है। तो वो अपना हार्नेस बेल्स को शेक किया, हिलाया। मतलब हार्नेस बेल्स क्या होता है बच्चों? ये घोड़े का जो लगाम के साथ हम जो घोड़े पर बंधा हुआ रहता है, उस पर कुछ घंटियाँ भी इस तरह से होती है। तो उस घोड़े के ऊपर इस तरह से कुछ घंटियाँ थी तो वो अपना हार्नेस बेल को शेक किया, हिलाया। To ask if there is some mistake ये पूछने के लिए कि शायद हम यहाँ पर गलती से तो नहीं रुके हैं। घोड़ा बेजबान रहता है, वो बोल नहीं पाता है, लेकिन भी वो समझता है और वो इशारों से अपने मालिक से पूछता है कि हम जो यहाँ रुके हैं, कुछ गलती तो नहीं हो गई। The only other sounds the sweep of east wind and downy flake. और उसके अलावा सिर्फ़ वहाँ पर स्वीप की आवाज़ आ रही थी। स्वीप यानी क्या होता है? झाड़ू। झाड़ू की आवाज़ इट मीन्स कि जब हवा चलती है ज़ोर से, उस समय बिल्कुल जिस तरह से झाड़ू की आवाज़ होती है तो हवा भी उस तरह से ही आवाज़ करती है। तो यहाँ पर स्वीप का साउंड आ रहा था ऑफ़ ईज विंड, हवा का, एंड डाउनी फ्लेक। डाउनी यानी सॉफ्ट, कोमल, फ्लेक बर्फ़ का टुकड़ा। जब जिन जगहों पर बर्फ़ पड़ती है, वहाँ पर सॉफ्ट सॉफ्ट स्नो है ना? बर्फ़ से हमारा तात्पर्य वो हैवी वाला आइस नहीं है, यहाँ स्नो की बात हो रही है कि वो पूरा जंगल वो स्नो से कवर अप था, जैसा आप इस पिक्चर में देख रहे हैं। लास्ट स्टैंजा पढ़ते हैं। The woods are lovely dark and deep but I have promises to keep and miles to go before I sleep and miles to go before I sleep. Poet कह रहे हैं द वुड्स यानी जंगल are lovely dark and deep वो बहुत ही खूबसूरत है डार्क अंधेरा है और डीप गहरे भी हैं। बहुत ही खूबसूरत है। इस तरह से इच्छा हो रही है कि मैं यहाँ पर रुकूं और मैं थोड़ा देर यहाँ रुक करके आराम कर लूँ। But I have promises to keep लेकिन पोइट को कुछ काम पूरा करना था। कुछ वादे थे। प्रोमिसेस यानी कुछ वादे थे जो उसे पूरा करना था। And miles to go before I sleep and miles to go before I sleep poet कह रहे हैं यहाँ पर कि मुझे सो, आ, सोने के पहले सोने के पहले it means रात हो जाने के पहले मुझे बहुत लंबी दूरी तय करनी है। रात होने के पहले मुझे बहुत लंबी दूरी तय करनी है। It is written by Robert Frost. तो पोइट की वहाँ उस घने काले गहरे जंगल में रुकने की इच्छा तो हो रही थी, लेकिन उसकी कुछ जिम्मेदारियाँ थी, कुछ वादे थे जो उसे पूरा करना था, इसलिए वो वहाँ पर रुका नहीं, आगे बढ़ता गया, वो आगे चलता गया। Thank you everyone.